क्या आपके बाथरूम की टाइल्स बहुत ही जल्दी गंदी हो जाती हैं? क्या खारे पानी और मिट्टी के दाग जम जाते हैं टाइल्स पर? क्या आपकी टाइल्स की चमक दिन प्रतिदिन बिल्कुल ही ख़त्म होती जा रही है? तो आज मैं लेकर आई हूँ इन सब प्रॉब्लम्स का एक सोल्यूशन जिसके इस्तेमाल से आपको मिलेगा 100% रिजल्ट। जी बिल्कुल, आज हम बात करेंगे बाथरूम की टाइल्स की सफाई के बारे में, कैसे आप इतनी आसानी से बिल्कुल चमकता खुशबूदार बाथरूम पा सकते हैं। बाथरूम आमतौर पर हमारे घर का सबसे महत्वपूर्ण जगहों में से एक होता है। इसकी नियमित सफाई से ना तो केवल टाइल्स चमकती रहती हैं, बल्कि हमारा स्वास्थ्य के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और साथ के साथ कहा जाता है कि बाथरूम अगर साफ़ सुथरा हो तो घर में नेगेटिविटी भी नहीं आती। तो इसमें आपकी क्या राय है ये मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा और साथ ही साथ ये ज़रूर बताइएगा आप दुनिया के कौन से कोने से हमारी वीडियो आप देख रहे हैं, ताकि मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा कर सकूं। तो ना तो मैं आज आपको किसी हार्पिक से टाइल्स को साफ़ करना बताऊंगी और ना ही मैं आज कोई डिटर्जेंट का इस्तेमाल करूंगी टाइल्स को साफ़ करने के लिए। तो आइए जानते हैं हमें क्या-क्या सामग्री की आवश्यकता होगी। तो सबसे पहले तो हमने लिए एक कटोरी। यहाँ पर तो मैंने सबसे पहले लिया है विनेगर, जो कि हम सबके घरों में आसानी से मिल जाता है। दो बड़े चम्मच के करीब हम लेंगे विनेगर। आप क्वांटिटी को अपने बाथरूम के साइज़ के हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं विनेगर जो है खारे पानी के दागों को चुटकियों में बिल्कुल ही ख़त्म कर देगा, जो कि हम आम डिटर्जेंट की मदद से साफ़ करते हैं, पर रगड़ रगड़ के साफ़ करने से भी वो साफ़ नहीं हो पाते। विनेगर की मदद से बहुत ही आसानी से आराम से बिल्कुल ही साफ़ हो जाते हैं। अब अगली चीज़ मैंने तो ली है बेकिंग पाउडर। हम सबके खानों में जो इस्तेमाल होता है वही बेकिंग सोडे का मैंने इस्तेमाल किया है। जैसा कि हम सब जानते हैं सफाई के लिए बेकिंग पाउडर एक बहुत ही ज़्यादा रामबाण है। ये जो मिट्टी टाइलों के अंदर घुस जाती है, जो कि आम तौर पे हम रगड़ रगड़ के साफ़ करते हैं पर नहीं निकल पाती। आपको मैं दिखाऊंगी कैसे जो है मैल जो है बाहर आ जाएगी टाइल से अपने आप ही। अब नेक्स्ट चीज़ हमें लेनी है शैम्पू। जिस भी शैम्पू को आप इस्तेमाल करते हैं सर धोने के लिए, आप उस शैम्पू को आप ले सकते हैं। शैम्पू की मदद से सफाई तो बहुत अच्छे से होगी ही होगी, लेकिन साथ के साथ बाथरूम के अंदर खुशबू भी बनी रहेगी। शैम्पू की मदद से टाइल्स के अंदर चमक भी बनी रहती है, इसलिए मैंने यहाँ पर शैम्पू का इस्तेमाल किया है। हाँ जी, फिर आपको डालना है आखिरी के अंदर दही। जो पुराना दही होता है या छाछ होती है, आप उसका इस्तेमाल करिएगा। पुराने से पुराना दही जितना होगा उतनी ही अच्छी सफाई हो सकती है हमारे टाइल्स की। आप बिना केमिकल के, बिना बाजार से खरीदे हुए किसी प्रोडक्ट के, बिना पैसे खर्च किए हुए भी अपने बाथरूम को साफ़ कर सकते हैं और उसको खुशबूदार बना सकते हैं। दो से चार बड़े चम्मच के करीब लेना है आपको दही को। इनको आपको अच्छे से मिला लेना है और एक अच्छा सा मिक्सचर बिल्कुल रेडी कर लेना है।
ये इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और इफ़ेक्टिव मिक्सचर है कि आप बाज़ार से कोई भी बाथरूम को साफ़ करने के लिए प्रोडक्ट लाना छोड़ देंगे। और इसके इस्तेमाल से ना तो आपके हाथों में कोई बुरा असर होगा और ना ही आपकी टाइल्स पर। अब आइए जान लेते हैं इसका इस्तेमाल कैसे करना है। अगर आपका दही बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा है तो आप इस मिक्सचर के अंदर आधा गिलास के करीब पानी भी मिला सकते हो। मगर मेरा जो दही है वो पतला पतला सा था तो इसलिए मैं इसके अंदर कोई पानी नहीं मिला रही हूँ। आप देख सकते हैं कि मेरी जो फ्लोर की टाइल्स हैं बाथरूम की कितनी गंदी हो रही हैं। इसके अंदर मिट्टी, दाग, धब्बे और खारे पानी के दाग भी देखिए कैसे चिपक गए हैं। और ऐसा ही सेम हाल है मेरी वॉल की टाइल्स का भी। देख सकते हैं अब दीवार की टाइलों के ऊपर भी मिट्टी, दाग, धब्बों के निशान कितने ज़्यादा दिख रहे हैं। टाइल्स में गंदगी लगने की वजह से हमारे टाइल्स की चमक भी बिल्कुल फीकी पड़ गई है और साथ ही साथ इसमें गंदगी चिपकने की वजह से हमारे बाथरूम में स्मेल भी आने लग गई है। अगर आप चाहते हैं कि आपको ज़्यादा रगड़ना ना पड़े, आपको ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े, तो आप इसको ओवर द नाइट लगाकर भी छोड़ सकते हैं। आपको इस मिक्सचर को अप्लाई करना है अपनी टाइल्स के ऊपर। देखिए, मैं बिना किसी ग्लव्स से भी आपको ये लगाकर दिखा रही हूँ, इससे हाथ में कोई भी रिएक्शन नहीं होगा। देखिए, अब मैं आपको इसको फ्लोर की टाइल्स पे भी लगा के दिखा रही हूँ। आप वॉल टाइल पर और फ्लोर टाइल पर दोनों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप भी चाहते हैं तो आप चम्मच की मदद से बिल्कुल ऐसे ही इस मिक्सचर को बिल्कुल फ्लोर की टाइल्स के ऊपर ऐसे ही डाल दीजिए। अब जो बर्तन साफ़ करने वाला जूना होता है उसकी मदद से हम इस मिक्सचर को पूरा ही टाइल्स के ऊपर फैला देंगे ताकि दाग, धब्बे, मिट्टी या खारे पानी के दाग ही क्यों ना हो, वो भी जो है इसके अंदर जो है मिक्सचर जब लगेगा तब ये फैल जाएंगे ताकि ये अच्छे से रिएक्ट हो सकें आपस में। आप इस मिक्सचर को कम से कम के लिए 30 मिनट के लिए ऐसे ही लगाकर छोड़ दें। अगर आप चाहते हैं बिना मेहनत के, बिना रगड़े टाइल्स को साफ़ करना। हम 30 मिनट के लिए इसलिए लगाकर छोड़ रहे हैं ताकि जो इसके अंदर की मैल है वो बाहर आ जाए आसानी से। करीबन 30 मिनट हो गए हैं। अगर आप चाहते हैं तो जूने की मदद से इसको हल्का हल्का सा रगड़ के भी साफ़ कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि मैल बाहर नहीं आई है या कोई थोड़ा बहुत दाग धब्बा रह गया है तो। देखिए, मैं आपको दीवार वाली टाइल्स को पानी का सिर्फ डाल के दिखा रही हूँ। देखिए कैसे ये बिल्कुल साफ़ हो गई है। ये वही टाइल है जिसमें बहुत ही ज़्यादा दाग लगे हुए थे। देखिए, टाइल्स में भी चमक वापस भी आने लग गई है, लग रही है बिल्कुल जैसे कि नई टाइल्स हैं। आइए अब फर्श की टाइल्स को भी साफ़ करके देख लेते हैं। मैंने यहाँ लिया है तिलों वाला झाड़ू। देखिए, मैं इसको तिलों वाले झाड़ू को आपको मार के दिखा रही हूँ और इसमें थोड़ा सा मैंने पानी डाला है और तिले वाले झाड़ू को मैं अच्छे से इसको साफ़ कर रही हूँ। देखिए, सिर्फ दो मिनट के अंदर ही देखिए कैसे ये जो है तिलों वाले झाड़ू को जैसे ही मैंने मारा और देखिए कैसे ये जो मैल जो है, गंदगी जो है टाइल्स में से बाहर आ गई है। अब पूरे बाथरूम को आप पानी की मदद से साफ़ कर दीजिए ताकि जो है गंदगी जो है टाइल्स में से निकल जाए। ये देखिए, ये है आपके सामने रिजल्ट, कैसे जो है गंदी से गंदी टाइल्स भी आप भी मिनटों में साफ़ कर सकते हैं। ये वही बाथरूम है जहाँ पर पैर रखने का मन भी नहीं कर रहा था। अब आपके सामने ही है रिजल्ट और इसमें से धीमी धीमी सी खुशबू भी आ रही है। उम्मीद करती हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड साथ के साथ सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.